Hello students, welcome to Step Up Academy. मैं हूं डॉक्टर Ananya Dixit और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं control and coordination के mcqs। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First, the part of brain which control the, controls the involuntary action such as vomiting, coughing, etc. तो जो वॉमिटिंग, कफिंग का सेंटर कहाँ होता है? मेडुला एब्लोंगेटा में होता है। ओके, तो ये जो, अ, वॉमिटिंग है, कफिंग है, सलाइवेशन है, इसको कौन सा पार्ट Control करता है? इसको Control करता है medulla. The correct answer is medulla. इसका आंसर चेक करते हैं, मेडुला। ओके, नेक्स्ट mcqs में चलते हैं। Which of the following are often called glands of emergency? Emergency के टाइम पे कौन सा ग्लैंड जो है वो हार्मोन सिक्रीट करता है? एड्रिनल ग्लैंड जो है वो एड्रिनलिन सिक्रीट करता है। ये फ्लाइट एंड फाइट के रिस्पॉन्स में काम आता है और ये क्या करता है, जो हार्ट बीट्स होती है उसको इंक्रीज कर देता है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज कर देता है। तो ये, अ, इमरजेंसी के ग्लैंड में कौन सा ग्लैंड काम आता है और कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है? एड्रिनल ग्लैंड आता है। और ये कौन सा हार्मोन सिक्रीट करता है? एड्रेनलिन। ओके, अब बात करें थायराइड की, तो थायराइड कौन सा हार्मोन सिक्रीट करती है? थायरोक्सिन। ये किस में हेल्प आता है? ये मेटाबॉलिज्म करता है किसका? कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स एंड प्रोटीन्स का। पिट्यूटरी ग्रोथ हार्मोन सिक्रीट करती हैं जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में हेल्प करता है। पेनक्रियाज सिक्रीट करते हैं इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन। ये दोनों क्या चेक, पेनक्रियाज ऐसे दो हार्मोन सिक्रीट करती हैं जो, अ, शुगर लेवल जो है हमारे ब्लड में उसको रेगुलेट करते हैं, उसको चेक करते हैं, उनको अप्रोप्रिएट अमाउंट में रखते हैं। ओके, तो ये कौन से सिक्रीट करते हैं? इंसुलिन, ये ब्लड शुगर लेवल को कम करने के काम आता है, एंड ग्लूकागॉन, ये जो ब्लड शुगर लेवल कम हो चुका है ये इसको बढ़ाता है। कैसे बढ़ाता है? जो ग्लूको, ग्लाइकोजन जो लिवर में स्टोर्ड ग्लूकोज है उसको ये क्या ब्रेक डाउन करता है, ओके, कन्वर्ट करता है, ब्रेक डाउन नहीं कन्वर्ट करता है ग्लूकोज में। ये हो गया एमसीक्यू, इसका आंसर चेक कर लेते हैं, एड्रेनालिन। ओके, नेक्स्ट एमसीक्यू में चलते हैं। A doctor advised a person to take an injection of insulin because insulin किस काम में आता है? डॉक्टर ने किसी पेशेंट को एडवाइस किया कि आप इंसुलिन के इंजेक्शन लेने लगो। क्यों किया? इंसुलिन क्या करता है? जो ब्लड शुगर लेवल है उसको क्या करता है? कम करता है। ओके, उसको कम करता है और सेल्स को क्या बोलता है? सेल्स को बोलता है कि जो ग्लूकोज है उसको एब्जॉर्ब करो और जो बचा हुआ ग्लूकोज है उसको क्या करता है? लिवर में स्टोर करता है ग्लाइकोजन के फॉर्म में। ओके, तो इंसुलिन प्रॉबेबली क्यों लेने को बोला होगा? इसलिए लेने को बोला होगा कि जो पेशेंट है उसमें शुगर लेवल जो है ब्लड में वो क्या होगा, बढ़ गया होगा, है ना, इसलिए डॉक्टर ने उसको बोला होगा कि आप इंसुलिन के इंजेक्शन लेने लगो। क्यों? क्योंकि पेनक्रियाज या तो सफिशिएंट इंसुलिन नहीं बना पा रही होगी, सिक्रीट नहीं कर पा रही होगी, इसलिए डॉक्टर ने एडवाइस किया होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? His blood pressure was low, blood pressure में इंसुलिन का कोई काम नहीं होता। His heart was beating slowly, इसमें भी कोई काम नहीं होता। He was suffering from goitre, goitre जो है वो क्या होता है? आयोडीन की डेफिशिएंसी से होता है। गोइटर जो है वो किसकी डेफिशिएंसी से होता है? आयोडीन की डेफिशिएंसी से होता है। क्या होता है? थायरॉक्सिन को सिक्रीट करने में, रिलीज करने में आयोडीन की हेल्प चाहिए होती है, ठीक है। अगर आयोडीन कम होगा, आयोडीन का लेवल जो है वो कम होगा, तो थायराइड ग्लैंड जो होंगी वो हमारी स्वेल्ड हो जाएंगी और उस डिसीज़ को हम क्या बोलेंगे? गोइटर। ओके, तो इसका फोर्थ ऑप्शन देखते हैं, his sugar level in blood was high, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? डी है। ओके, तो let's check the answer, his sugar level in blood was high. Next MCQ में चलते हैं। Fourth, the gustatory receptor of a body are in one of the following organs. This organ is, अब गस्टेटरी रिसेप्टर काहे के लिए होते हैं, किस किसमें हेल्प करते हैं ये? जो हमें टेस्ट आता है ना, आ, हम जब कुछ भी खाते हैं तो उसका टेस्ट आता है हमें, तो ये गस्टेटरी रिसेप्टर टेस्ट के लिए होते हैं। अब हमें पता है टेस्ट बड्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, हमारी टंग में प्रेजेंट होते हैं, तो C is the correct option. Okay, ear में कौन से प्रेजेंट होते हैं, कौन से रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं जो साउंड को रिसीव करते हैं? ईयर में प्रेजेंट होते हैं फोनो रिसेप्टर। ओके, नोज में प्रेजेंट होते हैं ऑलफैक्ट्री। ऑलफैक्ट्री का काम क्या होता है? स्मेल का काम होता है। ओके, टंग में होते हैं गस्टेटरी एंड स्किन में होते हैं थर्मो रिसेप्टर। थर्मो रिसेप्टर हमें बताते हैं कोई भी टच का, पेन का या हॉट कोल्ड चीज़ों का, ये थर्मो रिसेप्टर हमें बताते हैं। ओके, ये सारे सिग्नल्स स्किन में प्रेजेंट होते हैं। स्किन में क्या प्रेजेंट होता है? थर्मो रिसेप्टर, जिससे हमें पता चल रहा है कि हमने किसी चीज़ को टच किया है, कुछ चीज़ हमने हॉट ऑब्जेक्ट को टच किया है, ये थर्मो रिसेप्टर्स बताते हैं। टंग में होते हैं गस्टेटरी रिसेप्टर जो टेस्ट बताते हैं। नोज में होते हैं olfactory for smell and ear में होते हैं फोनो रिसेप्टर। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? Option C, tongue. Next MCQ में चलते। A child is frightened by a loud noise and shouts for help. In which order the different types of neurons involved will act? अब क्या हुआ, चाइल्ड किसी जो बच्चा है वो क्या किसी तेज़ आवाज़ को सुन के डर गया, तो हमें ये बताना है कि कौन-कौन से न्यूरॉन्स एक्ट करेंगे और कैसे एक्ट करेंगे, उनका पाथवे क्या होगा। ओके, तो ये जो है आ, हम देखते हैं सबसे पहले क्या होता है, सेंसरी न्यूरॉन जो होते हैं, सेंसरी न्यूरॉन होते हैं वो रिसेप्टर से सिग्नल रिसीव करते हैं, ओके, सेंसरी न्यूरॉन रिसीव करते हैं रिसेप्टर से सिग्नल। ये सेंसरी न्यूरॉन का काम क्या होता है कि ये मैसेज को, इंफॉर्मेशन को ब्रेन तक लेके जाता है या स्पाइनल कॉर्ड तक लेके जाता है, ओके। तो सेंसरी न्यूरॉन के बाद क्या आएगा? रिले न्यूरॉन। रिले न्यूरॉन या इंटर न्यूरॉन जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में प्रेजेंट है वो क्या करते हैं? इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करने का काम करते हैं सेंसरी न्यूरॉन से मोटर न्यूरॉन तक। तो इसके बाद क्या आएगा? इंटर न्यूरॉन बोल सकते हैं अपन या relay neuron, okay. Then next is motor neuron. Motor neuron का काम क्या होता है? मोटर न्यूरॉन जो सिग्नल आया, जो इन्फॉर्मेशन आई है उसको वो पर्टिकुलर इफेक्टर तक लेके जाता है, वो मैसेज को, सिग्नल को पर्टिकुलर इफेक्टर तक लेके जाता है ताकि वो चीज वो एक्ट कर सके, रिस्पॉन्स दे सके, ओके। तो इसका सीक्वेंस ये होना चाहिए, sensory neuron, relay neuron and motor neuron. हम देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। मोटर न्यूरॉन पहले आ गया तो ये ऑप्शन तो गलत है, सबसे पहले सेंसरी न्यूरॉन आएगा, ये ऑप्शन भी गलत है। सेंसरी न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन, ये ऑप्शन भी गलत है क्योंकि रिले न्यूरॉन जो है वो बीच में आना चाहिए। D is the correct option, sensory neuron, relay neuron and motor neuron. इसका आंसर चेक करते हैं, sensory neuron, relay neuron and motor neuron. Relay neuron and inter neuron एक ही बात होती है, ठीक है, इसे don't get confused. Next MCQ में चलते हैं। The plant which exhibits negative geotropism is. अब बेटा जियोट्रोपिज्म क्या होता है? जियोट्रोपिज्म वो प्लांट्स में वो ट्रॉपिक मूवमेंट होता है, वो ग्रोथ मूवमेंट होता है जो ग्रेविटी के साइड एक्ट करता है, ग्रो कर रहा है, ठीक है। जो रूट्स होती हैं वो क्या करती हैं? पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म बताती है, मतलब वो ग्रेविटी के डायरेक्शन में ही ग्रो करती है, ओके। पर जो शूट होता है, जो स्टेम होता है, वो अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है। अब ग्रेविटी तो नीचे लग रही है, ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो क्या लग रहा है? नीचे की तरफ लग रहा है। पर जो स्टेम है, जो शूट है, वो कहाँ अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रही है, अगेंस्ट द ग्रेविटी वर्क कर रही है। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? नेगेटिव जियोट्रोपिज्म कौन बता रहा है? स्टेम बता रहे हैं, है ना। तो इसका आंसर चेक करते हैं, आ, कौन सा ऑप्शन है देखते हैं। रूट तो नहीं है क्योंकि रूट तो पॉजिटिव दिखाता है, वो ग्रेविटेशनल फोर्स के साइड ही वर्क करता है, मतलब ग्रो करता है, ओके। तो correct answer is B, option B stem. Stem क्यों है? क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में ग्रो कर रहा है, डेवलप कर रहा है, ओके। इसका आंसर चेक करते हैं, answer B stem. Next MCQ पे चलते हैं। Which of the following is not caused by a growth movement? हमें ये बताना है, ये जितने स्टेटमेंट्स दिए हैं इसमें से कौन सा ग्रोथ मूवमेंट नहीं है, ट्रॉपिक मूवमेंट नहीं है, okay. Bending of the shoot of plant in response to light, ये तो ग्रोथ मूवमेंट है, ट्रॉपिक मूवमेंट है, तो ये तो ऑप्शन सही नहीं है। इसमें हम क्या देख रहे हैं? फोटोट्रॉपिज्म देख रहे हैं।
B, closing up of leaves of a sensitive plant on touching with an object, ये ऑप्शन सही है। B one is the correct one. क्यों करेक्ट है? क्योंकि इसमें ग्रोथ तो हो नहीं रहा है, इसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, कोई ग्रोथ नहीं हो रही, बस क्या हो रही है, लीव्स जो है वो बंद हो रही हैं, है ना, क्लोज हो रही हैं अगर हम उनको टच कर रहे हैं, तो ये ऑप्शन सही है। ये कौन सा मूवमेंट होता है? ये नास्टिक मूवमेंट होता है। ओके, ये नास्टिक मूवमेंट होता है। Climbing up of a plant on an object by using tendrils. अब क्या हो रहा है, जो टेंड्रिल्स है वो टच के सेंसिटिव टू टच है, ठीक है, उनको जहाँ से भी टच मिलता है, जहाँ से भी सपोर्ट मिलता है, वो उसी तरफ डेवलप करने लगती हैं, उसी तरफ मूवमेंट दिखाने लगी। कौन सा ग्रोथ मूवमेंट है ना, तो ये तो ये भी रॉन्ग आंसर है, ये भी रॉन्ग ऑप्शन है। ये कौन सा ग्रोथ मूवमेंट शो कर रही है? ये शो कर रही है थिग्मोट्रोपिज्म। ओके, ऑप्शन डी देखते हैं, movement of the root of a plant towards a source of water, ये भी ट्रॉपिक मूवमेंट है क्योंकि ये क्या शो कर रहा है, हाइड्रोट्रोपिज्म। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Answer B, option B is the correct one. इसका आंसर चेक करते हैं अपन। Closing up of leaves of a sensitive plant on touching with an object. Okay, this is the correct one. Next MCQ, the root of a plant is, हमें बताना है कि रूट क्या है प्लांट्स की। फर्स्ट ऑप्शन क्या दिया, positively phototropic but negatively geotropic, ये तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि रूट्स, आ, अंडर द ग्राउंड होती है तो वो फोटोट्रॉपिक से उनका कोई लेना देना नहीं होता, लाइट से कोई मतलब नहीं होता उनको। जियोट्रॉपिज्म भी नहीं है क्योंकि वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म दिखाती है, ग्रेविटी के तरफ ही ग्रोथ करती हैं, तो ये ऑप्शन तो गलत है। सेकंड क्या है, पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक, ये तो सही है क्योंकि वो पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक होती है, ग्रेविटेशन के तरफ ही डेवलप करती हैं, बट नेगेटिवली फोटोट्रॉपिक, ये ऑप्शन सही है। Okay, option second is the correct one. Upon third देखते हैं, negatively phototropic but positively hydrotropic, आ, ये भी ऑप्शन सही है। Third one is also correct क्योंकि वो नेगेटिव फोटोट्रॉपिक होता है और पॉजिटिव हाइड्रोट्रॉपिक होता है, जहाँ पे भी उनको पानी मिलता है ग्राउंड में वो उसी तरफ अपने रूट्स बढ़ाने लगते हैं। Okay, fourth option negatively hydrotropic but positively phototropic, ये ऑप्शन भी गलत है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, second and third, option B is the correct one. हम इसका आंसर चेक करते हैं, सेकेंड एंड थर्ड। ओके, आगे चलते हैं। MCQ ninth, the gustatory receptor of a body are in one of the following organs. हम ये क्वेश्चन आई थिंक वापस रिपीट हुआ है। तो गस्टेटरी रिसेप्टर कहाँ होता है? हमारे टंग्स में, टंग में होते हैं। ये क्या करते हैं? टेस्ट के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। ईयर में फोनो रिसेप्टर होते हैं, नोज में ऑल्फैक्टरी होते हैं, स्किन में थर्मो रिसेप्टर होते हैं। नेक्स्ट इसका आंसर चेक करते हैं, tongue. Okay, next, A child is frightened by a loud, loud noise and shouts for help. ये क्वेश्चन भी जो है रिपीट हुआ है। इसमें क्या बोला है कि जो बच्चा है वो तेज़ आवाज़ सुन के डर गया और चिल्लाने लगा। किसके लिए? मदद के लिए। In which order the different types of neurons involve, हमें बताना है कि इसमें कौन से डिफरेंट टाइप्स के न्यूरॉन्स इन्वॉल्व है। हमें पता है रिसेप्टर जो है उसको कौन रिसीव करता है, जो सिग्नल्स हैं स्टिमुलाई है उनको कौन रिसीव करता है, रिसेप्टर। रिसेप्टर से स्टिमुलाई कहाँ जाते हैं, सेंसरी न्यूरॉन तक। ओके, सेंसरी न्यूरॉन जो है वो स्टिमुलाई को लेके जाती हैं ब्रेन तक, ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड तक। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में क्या प्रेजेंट होता है, रिले न्यूरॉन प्रेजेंट होता है। वो हेल्प करता है जो स्टिमुलाई आया है, जो सिग्नल आए हैं, वो जो उसको ट्रांसफॉर्म करने में, ट्रांसफ़र करने में, किससे, सेंसरी से motor neuron. Then motor neuron तक सिग्नल पहुंचेगा और वो क्या बोलेगा, वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा इफेक्टर तक, जिस भी ऑर्गन को इफेक्ट दिखाना है, रिस्पॉन्ड करना है, ठीक है, एक्ट करना है। अब इसमें क्या सीक्वेंस है, सीक्वेंस ए सही होना चाहिए, तो ऑप्शन ए तो गलत है क्योंकि ये मोटर न्यूरॉन से स्टार्ट हो रहा है। बी भी ऑप्शन गलत है क्योंकि ये भी मोटर न्यूरॉन से स्टार्ट हो रहा है। सी हम देखते हैं क्योंकि ये सेंसरी न्यूरॉन से स्टार्ट हो रहा है, सेंसरी न्यूरॉन बीच में क्या गया, मोटर न्यूरॉन, तो ये ऑप्शन भी गलत है। डी देखते हैं, sensory neuron, relay neuron and motor neuron, ये सीक्वेंस जो है वो सही है। ऐसे ही जो है इम्पल्सेस का ट्रांसफॉर्म होता है, ट्रांसफर होता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, sensory neuron, relay neuron and motor neuron. Question number eleventh, which of the following are not tropism. हमें बताना है इसमें से कौन सा ट्रॉपिक मूवमेंट नहीं है, ठीक है, ग्रोथ मूवमेंट नहीं है। Growing of pollen tube in response to sugary substances, ये तो क्या है, ग्रोथ मूवमेंट है, ट्रॉपिज्म है। ये कौन सा दिखा रहा है हमें, कीमोट्रॉपिज्म दिखा रहा है। Okay, folding up of leaves of sensitive plant in response to touch, ये नास्टिक मूवमेंट है, ये ट्रॉपिक मूवमेंट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जो लीव्स बंद हो रही हैं, फोल्ड हो रही हैं टच के रिस्पॉन्स में, तो उसमें कोई ग्रोथ थोड़ी हो रहा है, वो जस्ट टच से सेंसिटिव होती है, इसलिए वो क्या हो रही है, बंद हो रही है। ओके, तो ये ट्रॉपिक मूवमेंट नहीं है, ये कौन सा मूवमेंट है, ये नास्टिक मूवमेंट है। Okay, winding of tendrils around a support in response to touch, एक ऑप्शन तो ये सही है। ओके, तो इसमें क्या बता रहे हैं कि टेंड्रिल जो है उनको जहाँ पे भी टच मिल जाए, वो सेंसिटिव टू टच होते हैं, उसके सपोर्ट से वो डेवलपमेंट करने लगती है, ग्रोथ दिखाती है, है ना। तो ये कौन सा रिस्पॉन्स है, ये भी ट्रॉपिज्म है। और ये कौन सा ट्रॉपिज्म है, thigmotropism. Opening up of the leaves of a daisy flower in response to light, जो लीव्स हैं डेजी फ्लावर्स की वो क्या हो रही है, ओपन हो रही हैं लाइट के रिस्पॉन्स में, उसमें लीव्स का ग्रोथ नहीं हो रहा, किसी का ग्रोथ नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये भी नास्टिक मूवमेंट है। और हमें क्या बताना है, जो ट्रॉपिज्म नहीं है, जो नास्टिक मूवमेंट है, तो नास्टिक मूवमेंट कौन से है, सेकेंड एंड फोर्थ। तो सेकेंड एंड फोर्थ हमें कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन डी दिख रहा है, second and fourth is the correct one. Okay, second and fourth.
Now let's move on to the next MCQ. MCQ 12. In human the life processes are controlled and regulated by. Life processes क्या होती हैं? जितनी भी बेसिक फंक्शंस हमारी बॉडी में होती रहती हैं in any situation like digestion, respiration, इनको हम क्या बोलते हैं? Life processes. अब इनको कौन Control करता है? सारी चीज़ हमारी बॉडी की सारी चीज़ कौन Control करता है? ब्रेन करता है। तो ब्रेन में क्या होता है? एक तो नर्वस सिस्टम है ना, नर्वस सिस्टम, और इसको Control करने के लिए केमिकल रिस्पॉन्स भी ज़रूरी होता है, केमिकल Coordination भी ज़रूरी होता है। तो उसमें क्या होता है? एंडोक्राइन सिस्टम है ना। तो ये दोनों सिस्टम जो हैं, जितने भी life processes हैं उनको क्या करते हैं? Control करते हैं, कोऑर्डिनेट करते हैं। ओके, तो reproductive endocrine is the wrong option, respiratory and nervous system is also an wrong option, endocrine and digestive system ये भी गलत ऑप्शन है। सही ऑप्शन क्या है आपका? Nervous and endocrine system. Option D is the correct one, nervous and endocrine system. Okay, next MCQ, following are the certain reflex action occurring in our body. इनमें से कौन से एक्शन है जो रिफ्लेक्स एक्शन शो कर रहे हैं? रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है? जो इनवॉलेंट्री मूवमेंट होता है, इनवॉलेंट्री सडन रैपिड मूवमेंट होता है, और इसको कौन कोऑर्डिनेट करता है? स्पाइनल कॉर्ड कोऑर्डिनेट करती है। क्यों करती है? क्योंकि इसमें हमें सोचने का टाइम नहीं मिलता। ये इसलिए होता है, ये इसलिए सडन होता है और इनवॉलेंट्री होता है ताकि ये किसी भी बॉड-, हमारी बॉडी को हार्म होने से या डैमेज होने से बचा सके। ओके, तो हमें बताना है इसमें से कौन कौन से रिफ्लेक्स एक्शन है। Option 1, moving to the side of road when a speeding car approaches. क्या होता है? कार तेज़ी से आ रही है तो हम साइड हो जाते हैं, है ना। ये क्या है? ये भी रिफ्लेक्स एक्शन है। अगर स्पीड से आ रही है तो हम तुरंत हो जाएंगे, हम उसमें सोचते नहीं हैं, है ना। तो ये क्या है? ये ऑप्शन सही है। Closing of eyes in response to sudden bright light. जब फोटो खींचती है, जब हम फोटो क्लिक करते हैं, फ्लैश लाइट, अ, जो फ्लैश लाइट होती है उससे क्या होता है, उसके रिस्पॉन्स में हमारी लाइट ब्लिंक करती है, हमारी आईज जो है वो क्या करती है, ब्लिंक करती है। तो ये भी इनवॉलेंट्री है, ये भी रिफ्लेक्स एक्शन है, तो ये ऑप्शन भी सही है। Shouting when we are suddenly disturb और गेट स्केर्ड, हम चिल्लाने लगते हैं। अभी हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था कि जो बच्चा है वो चिल्ला रहा है, अगर उसने तेज़ आवाज़ सुन ली तो क्या होता है, डर के मारे हमारी आवाज़ निकल जाती है खुद ब खुद। तो ये भी क्या है, रिफ्लेक्स एक्शन है। इसमें भी कौन ऐड कर रहा है, स्पाइनल कॉर्ड। अगर आप चूहा देख लेते हो, कुत्ते डॉग्स देख लेते हो तो उससे डर जाते हो, क्यों? आपको लगता है वो आपको कहाँ जब बाइट कर लेंगे, है ना। तो वो क्या होता है, वो भी इनवॉलेंट्री होता है, उसमें भी कौन हेल्प करता है, स्पाइनल कॉर्ड ही हेल्प करता है, क्योंकि आप सोचते नहीं हो चिल्लाने से पहले। Withdrawing hands on touching a hot surface, ये भी क्या है, ये भी रिफ्लेक्स एक्शन है। तो ये चारों स्टेटमेंट्स जो हैं, ये चारों दो क्या है, रिफ्लेक्स एक्शन शो कर रहे हैं। तो इसका ऑप्शन क्या सही होगा, first, second, third and fourth. Option C is the correct answer. Okay, first, second, third and fourth.
Let's move on to the next MCQ. 14. The endocrine gland whose malfunctioning cause, causes diabetes disease. ऐसा कौन सा एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं जो अगर फंक्शन नहीं कर पा रहा है तो डायबिटीज़ होगा। हमें पता है डायबिटीज़ किससे होता है, जब शुगर लेवल हमारे ब्लड में बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये शुगर लेवल को कौन चेक करता है? शुगर लेवल को चेक करता है इंसुलिन, उसको Control रखता है। और इंसुलिन को कौन सिक्रीट करता है? इंसुलिन को सिक्रीट करते हैं पेनक्रियास, ठीक है। तो इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? Pancreas. Option D is the correct answer. Let's check the answer, pancreas. Next question पे चलते हैं। 15, the spinal cord originates from. Spinal cord जो है वो मेडुला से निकलती है, ठीक है, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर निकलता है मेडुला से और वही फॉर्म क्या करती है? Spinal cord. तो correct answer is C, option C. Okay, medulla के ऊपर होता है पॉन्स, मेडुला के ऊपर क्या होता है? पॉन्स होता है, ऐसा टाइप का स्ट्रक्चर होता है ये, ये हमारा मेडुला होता है, ये हमारा पॉन्स होता है, और ये जो स्टेम लाइक ऐसे स्ट्रक्चर निकलती है हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड इस इधर से ही बनती है, ओरिजिनेट होती है। ओके, तो इसका सही आंसर क्या है? मेडुला ऑब्लोंगेटा, ऑप्शन सी। इसका आंसर चेक करते हैं, sorry medulla. Okay, next MCQ पे चलते हैं। Sixteenth, which of the following is not a plant hormone. हमें बताना है कौन सा फाइटो हार्मोन नहीं है। जो भी प्लांट हार्मोन्स होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? फाइटो हार्मोन्स बोलते हैं। इनमें से कौन सा नहीं है? ऑक्सिन है, ऑक्सिन ग्रोथ हार्मोन है प्लांट्स का। एस्कॉर्बिक एसिड तो विटामिन सी होता है, तो ये ऑप्शन आई थिंक गलत है, बी गलत है। दूसरे ऑप्शन भी देख लेते हैं। साइटोकाइनिन भी ग्रोथ हार्मोन है और एब्सिसिक एसिड जो है वो भी हार्मोन है पर वो ग्रोथ इनहिबिटर है। ओके, तो option B is the correct one. हमें बताना है कौन सा हार्मोन प्लांट हार्मोन नहीं है, ascorbic acid. Okay, question 17, the movement of shoot towards light is. अब शूट का मूवमेंट कहाँ हो रहा है? लाइट के रिस्पॉन्स में उसी तरफ ग्रोथ कर रही है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Phototropism. Phototropism means, photo means light and tropism means growth movement, है ना, ग्रोथ डेवलपमेंट। तो कौन सा होता है जो टुवर्ड्स द लाइट बताता है? फोटोट्रोपिज्म होता है। जियोट्रोपिज्म ग्रेविटी, ग्रेविटी की तरफ जो मूव कर रहा है, ग्रोथ कर रहा है। Hydro means water, chemo means chemical tropism and option D is the correct one, phototropism. Okay, let's check an answer, phototropism.
Question 18th, the growth movement of a plant part in response to touch of an object is called. अब टच के रिस्पॉन्स में ग्रोथ मूवमेंट हो रहा है, इसको याद रखना। सबसे पहले ग्रोथ मूवमेंट हो रहा है किसके रिस्पॉन्स में? टच के रिस्पॉन्स में, तो उसको हम क्या बोलते हैं? थिग्मोट्रोपिज्म। ठीक है, हम उसको क्या बोलते हैं? थिग्मोट्रोपिज्म। ये थिग्मोनास्टी नहीं होगा क्योंकि नास्टिक मूवमेंट नहीं, नास्टिक मूवमेंट क्या होता है जिसमें ग्रोथ नहीं दिख रही है, ओके, बट इसमें ग्रोथ मूवमेंट हो रहा है, इसलिए क्या होगा? थिग्मोट्रोपिज्म होगा। Option C is the correct one. हम इसका आंसर चेक करते हैं, thigmotropism. Okay, MCQ 19th, which is the correct sequence of the components of reflex arc? Reflex arc हमें पता है कैसे होता है। सबसे पहले रिसेप्टर जो है वो स्टिमुलाई रिसीव करते हैं, रिसेप्टर सेल्स होती हैं, स्पेशलाइज सेल्स होती हैं जो क्या करती हैं, स्टिमुलाई जो है उनको रिसीव करती हैं। फिर रिसेप्टर से वो जो स्टिमुलाई वो कहाँ जाएगा, सेंसरी न्यूरॉन तक जाएगा। सेंसरी न्यूरॉन उसको लेके कहाँ जाएगी, स्पाइनल कॉर्ड में। ओके, क्योंकि रिफ्लेक्स एक्शन है इसलिए ये जो सिग्नल है वो कहाँ जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड में जाएगा। स्पाइनल कॉर्ड में भी कहाँ, रिले न्यूरॉन में। ओके, फिर रिले न्यूरॉन से कहाँ जाएगा, मोटर न्यूरॉन तक जाएगा। मोटर न्यूरॉन वापस इफेक्टर तक लेके जाएगी सिग्नल्स, तो यहाँ क्या आएगा, इफेक्टर आएगा। ओके, जो भी मसल या ग्लैंड को वर्क करना है, जो भी मसल या ग्लैंड को वर्क करना है उस तक मोटर न्यूरॉन सिग्नल लेके जाएगी और वो रिस्पॉन्ड करेगा। ओके, तो ये सही सीक्वेंस है। सो हम देखते हैं रिसेप्टर, मसल्स, मसल्स नहीं आएगा, मसल्स लास्ट में आएगा क्योंकि मसल्स में रिसेप्टर्स नहीं होते हैं। रिसेप्टर्स कौन कहाँ होते हैं, स्किन में होते हैं, तो ये ऑप्शन गलत है। Receptors motor neuron, motor neuron तक, अम, जो रिसेप्टर्स हैं उसको कौन रिसीव करता है, जो स्टिमुला है उसको कौन रिसीव करता है, सेंसरी न्यूरॉन रिसीव करते हैं। ओके, किससे, रिसेप्टर से, तो ये ऑप्शन भी गलत है। रिसेप्टर से स्पाइनल कॉर्ड तक कैसे जाएगा, हवा में तो चला नहीं जाएगा, सेंसरी न्यूरॉन आना चाहिए, तो ये भी ऑप्शन गलत है। Receptor, sensory neuron, spinal cord, motor neuron and muscles, ये ऑप्शन सही है। Option D is the correct one. हम इसका आंसर चेक करते हैं। Receptor, sensory neuron, spinal cord, motor neuron and muscle. Okay, let's move on to the next question. Iodine is necessary for synthesis of which of the following hormone? हमें पता है आयोडीन, अ, थायरोक्सिन के सिंथेसिस के लिए ज़रूरी होता है। अगर आयोडीन की डेफिशिएंसी है, आयोडीन का लेवल कम है बॉडी में, तो क्या होगा, गॉइटर होगा, जिसमें थायराइड ग्लैंड्स जो होते हैं वो स्वेल्ड हो जाते हैं। ओके, तो आयोडीन किसके लिए ज़रूरी है? आयोडीन ज़रूरी है थायरोक्सिन के लिए। ठीक है, 21. Most of the plant hormones promote plant growth. A plant hormone which inhibits growth is, अब जो हमने तीन प्लांट हार्मोन्स पढ़े हैं जो ग्रोथ में हेल्प करते हैं प्लांट की, पर हमने ऐसे भी दो हार्मोन्स पढ़े हैं जो इनहिबिट करते हैं, ग्रोथ को रोकते हैं प्लांट्स में, तो ऐसे हार्मोन कौन से हैं उसके बारे में हमें बताना है। Okay, option A abscisic acid growth inhibitor है। ग्रोथ इनहिबिटर क्यों है, ये क्या करता है, wilting and falling of leaves करवाता है, जो पत्ते सूख के झड़ जाते हैं, पीले होके झड़ जाते हैं, वो कौन करवाता है, एब्सिसिक एसिड। और ये डोर्मेंसी ऑफ सीड्स को भी प्रमोट करता है, सीड को जर्मिनेट होने से भी रोकता है। ओके, ऑक्सिन जो है वो ग्रोथ प्रमोटर है। ये कहाँ होता है, tip of the shoot and roots में प्रेजेंट होता है। ये डेवलपमेंट में, शूट की डेवलपमेंट में, ग्रोथ में हेल्प करता है ऑक्सिन, तो ये ग्रोथ हार्मोन है। एस्कॉर्बिक एसिड तो कुछ है ही नहीं। साइटोकाइनिन जो है ये भी ग्रोथ हार्मोन है। साइटोकाइनिन ये जो है ये भी ग्रोथ हार्मोन है। ये क्या करता है, ये सेल डिवीजन करता है, ये, अ, सीड्स और उसमें प्रेजेंट होता है फ्रूट्स में। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, option A is the correct one, abscisic acid. Okay, next question पे चलते हैं। 22, One of the following plant hormone is responsible for the phenomenon of phototropism in plants. अब फोटोट्रोपिज्म के लिए कौन प्रेजेंट होता है, कौन सा ऑक्स-, अ, कौन सा प्लांट हार्मोन हेल्प करता है, ऑक्सिन हेल्प करता है। बेटा क्या होता है ना कि सपोज यहाँ से लाइट आ रही है, ओके, इस तरफ से लाइट आ रही है और हमारा ये जो पार्ट है प्लांट का वो लाइट की तरफ है, जो प्लांट, प्ला-, प्लांट का पार्ट है वो लाइट की तरफ है, और ये जो पीछे के साइड है जहाँ पे लाइट नहीं पड़ रही है, तो यहाँ पे क्या होता है ना, ऑक्सिन सेल्स होते हैं, क्या होते हैं, ऑक्सिन हार्मोन्स होते हैं। ये क्या करते हैं, बहुत सारे यहाँ पे जमा हो जाते हैं, एक्यूमुलेट हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक्यूमुलेट होने के कारण क्या होता है, ये प्लांट को जो है इसका बेंडिंग करवाते हैं, किसकी तरफ, लाइट की तरफ। ओके, जो ऑक्सिन होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, शेडेड पार्ट पे प्रेजेंट होते हैं जहाँ पे लाइट नहीं पहुँच रही है। ओके, यहाँ पे ये बहुत सारे होते हैं। फिर इसके जब इनका नंबर ज़्यादा हो जाता है, इनका लेवल बढ़ जाता है, तो ये क्या करते हैं, लीव जो प्लांट है उसका बेंडिंग करवाते हैं। बेंडिंग करवाते हैं किस तरफ पे, लाइट की तरफ में। ओके, तो इसलिए कौन करता है, ये ऑक्सिन करता है। इसका सही ऑप्शन क्या है, ऑप्शन डी ऑक्सिन। ओके, इसका आंसर चेक करते हैं, auxin. Let's move on to the to and next MCQ. One of the following controls the peristaltic movement of alimentary canal. This one is, अब पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बेटा, बेटा कौन Control करता है, ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट है, ये Control करता है मेडुला। मेडुला जो है, जो एलिमेंट्री कैनाल में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होता है वॉल्स का, ताकि फूड जो है वो आगे की तरफ फॉरवर्ड कर सके, मूव कर सके। ओके, तो ये कौन Control करता है, मेडुला Control करता है। Let's check an answer, medulla.
नेक्स्ट MCQ पे चलते हैं। 24th, the bending of the stem of a plant, plant towards a source of light is caused by the action of phytohormone known as auxin. अभी मैंने इसके पहले एक क्वेश्चन था उसमें बताया था कि ऑक्सिन जो होते हैं वो शेडेड पार्ट में प्रेजेंट होते हैं जहाँ पे लाइट नहीं होती है, वहाँ पे इतने सारे वो एक्यूमुलेट हो जाते हैं कि प्लांट्स का बेंडिंग हो जाता है, स्टेम का जो है वो बेंड हो जाते हैं टुवर्ड्स द लाइट। ओके, तो इसका सही ऑप्शन क्या है? Auxin. Phytohormone is plant hormone, auxin. Okay, next MCQ. In a neuron, the conversion of electric signal to a chemical signal occurs at. हमें पता है ये न्यूरॉन में ये क्वेश्चन में ये पूछा गया है जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, नर्व में सिग्नल जो वो कैसे ट्रांसफर होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल रहते हैं, ठीक है। पर जब आ, जो सिग्नल है वो न्यू नर्व एंडिंग तक पहुंच जाता है, नर्व एंडिंग में क्या प्रेजेंट होता है अपना, नर्व एंडिंग में हमारा प्रेजेंट होता है, इसको अच्छे से बनाते हैं थोड़ा, नर्व एंडिंग में हमारा प्रेजेंट होता है न्यूरोट्रांसमीटर। क्या प्रेजेंट होता है? न्यूरोट्रांसमीटर। और ये साइनेप्स होता है, फिर यहाँ से डेंड्राइट्स निकलते हैं दूसरे उसके न्यूरॉन्स के। ओके, ये दूसरे न्यूरॉन से क्या निकलते हैं? डेंड्राइट्स होते हैं। और जो जंक्शन होता है बीच का, फर्स्ट न्यूरॉन और सेकंड न्यूरॉन के बीच का, उसको हम क्या बोलते हैं? साइनेप्स बोलते हैं। यहाँ पे नर्व एंडिंग में क्या होता है, एक्सॉन टर्मिनल भी बोलते हैं हम इसको। एक्सॉन टर्मिनल या एक्सॉन एंडिंग में क्या होता है ना, बहुत एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं। तो ये जो सिग्नल इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स हैं वो जब साइनेप्स तक पहुँचते हैं, ये जंक्शन होता है दो न्यूरॉन्स का, तो ये ट्रांसफ़र हो जाते हैं, किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? केमिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। ओके, किसकी हेल्प से? न्यूरोट्रांसमीटर की हेल्प से। तो ये न्यूरोट्रांसमीटर कहाँ प्रेजेंट होता है? एक्सॉन एंड में प्रेजेंट होता है। एक्सॉन एंड को हम क्या बोलते हैं? एक्सॉन टर्मिनल भी बोलते हैं। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? Axon end. डेंड्राइट जो है वो तो क्या सिग्नल्स लेता है इलेक्ट्रिकल के फॉर्म में, ठीक है। तो ये हो गया एक्सॉन एंड। इसका ऑप्शन देखते हैं, आंसर चेक करते हैं, axon end. Okay, next move on to the next MCQ. Which of the following hormone prepares our body for action in emergency situation? जो फ्लाइट एंड फाइट का रिस्पॉन्स होता है वो कौन करता है? एड्रिनल करता है। एड्रिनल क्या करता है? वो सिक्रीट करता है एड्रिनलिन, और उससे क्या होता है, हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है। तो ये सब कौन करता है? एड्रिनल ग्लैंड्स करता है। और कौन सा हार्मोन करता है? ये एड्रिनलिन हार्मोन करता है। ओके, तो Option C is the correct one. हम बाकी के ऑप्शंस भी देख लेते हैं क्या लिखा है। टेस्टोस्टेरोन जो होता है वो टेस्टिस सिक्रीट करती है इन मेल्स, मेल्स में टेस्टिस सिक्रीट करती है। ये क्या करता है? टेस्टोस्टेरोन सेक्सुअल मैच्योरेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। मेल में सेक्सुअल मैच्योरेशन में कौन हेल्प करता है? टेस्टोस्टेरोन। ग्रोथ हार्मोन जो होता है वो कौन, अ, सिक्रीट करता है? पिट्यूटरी ग्लैंड्स करते हैं, ये ग्रोथ में हेल्प करता है। और एड्रेनलिन तो फ्लाइट एंड फाइट के रिस्पॉन्स, इमरजेंसी के रिस्पॉन्स में सिक्रीट होता है। और जो है इंसुलिन, इंसुलिन जो है वो हमारा ब्लड शुगर लेवल चेक करता है। ओके, इसको ऑप्शन चेक कर, आंसर देख लेते हैं हम, adrenaline. Next MCQ, which of the following can not be considered as a receptor. हमें बताना है कि इसमें से कौन सा, अ, इनमें से कौन सा जो है उसमें रिसेप्टर नहीं होते। ओके, ईयर में होते हैं, हमें पता है कौन से होते हैं, फोनो रिसेप्टर होते हैं। नोज में ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर होते हैं। मसल्स में कोई रिसेप्टर नहीं होता है, मसल्स में रिसेप्टर नहीं होते बल्कि स्किन में रिसेप्टर होते हैं। ओके, और आई में रिसेप्टर होता है कौन सा, फोटो रिसेप्टर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? Option C is the correct one, muscle. Okay, let's move on to the next, next MCQ. 28, which hormone regulates carbohydrate, protein and fat fat metabolism? इनके मेटाबॉलिज्म में कौन हेल्प करता है? थायरोक्सिन करता है। थायरोक्सिन कौन सिक्रीट करता है? थायराइड ग्लैंड करता है। और थायरोक्सिन सिंथेसिस के लिए कौन सा, क्या ज़रूरी होता है? आयोडीन ज़रूरी होता है। ओके, तो ये कौन रेगुलेट करता है? थायरोक्सिन। ओके, उसको कौन सिक्रीट करता है? Thyroid gland. इसका आंसर चेक करते हैं, thyroxine. Okay, next MCQ, which hormone is responsible for the development of female characteristics? अब जो फीमेल सेक्सुअल मैच्योरेशन हो रहा है फीमेल में, उसके लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है? ईस्ट्रोजन रिस्पॉन्सिबल होता है। कौन सिक्रीट करता है? ओवरीज रिलीज करती हैं, ठीक है, ओवरी रिलीज करती है। एड्रेनलिन तो एड्रेनल, एड्रेनलिन जो हार्मोन है वो कौन सिक्रीट करता है? एड्रेनल करता है। ये इमरजेंसी के लिए होता है। ईस्ट्रोजन जो होता है वो फीमेल मैच्योरेशन, सेक्सुअल मैच्योरेशन में ईस्ट्रोजन हेल्प करता है। ओके, थायरोक्सिन तो हमने पढ़ ही चुका है, वो क्या करता है? Fat meta, carbohydrates, fats and protein metabolism में हेल्प करता है। टेस्टोस्टेरोन मेल सेक्सुअल मैच्योरेशन में हेल्प करता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? Option B is the correct one, oestrogen. Which of the following statement is correct about receptor? हमें बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है रिसेप्टर्स के लिए। Gustatory receptors detect taste while olfactory receptor detect smell. ये तो सही है, गस्टेटरी रिसेप्टर टंग में होते हैं और ये क्या डिटेक्ट करते हैं? टेस्ट डिटेक्ट करते हैं। ऑल्फैक्टरी नोज में होते हैं और ये क्या डिटेक्ट करते हैं? स्मेल डिटेक्ट करते हैं। Okay, ऑप्शन बी देखते हैं, ऑप्शन ए तो सही है, हमें करेक्ट ही बताना है। Both gustatory and olfactory receptor detect smell, ये ऑप्शन गलत है क्योंकि गस्टेटरी जो है वो क्या करते हैं, टेस्ट में हेल्प करते हैं। Auditory receptor detect smell, auditory receptor मतलब ऑडिटरी से आप याद कर, कर सकते, ऑडियो से याद कर सकते हो ऑडिटरी। तो ऑडियो मतलब आवाज़ हम कहाँ से सुनते हैं, कान से सुनते हैं। तो ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, ईयर्स में प्रेजेंट होते हैं। तो ये क्या करते हैं, साउंड में हेल्प करते हैं, ठीक है, डिटेक्ट साउंड। बट इसमें क्या लिखा है, स्मेल, तो ये ऑप्शन भी क्या है, गलत है। Olfactory receptor detects taste, olfactory receptor जो होते हैं वो स्मेल है जो उसको डिटेक्ट करते हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, option A is the correct one. Let's check an answer. Gustatory receptor detect taste while olfactory receptor detect smell. Option A is the correct one. तो आज के इस वीडियो में हमने देखा control and coordination के हमने mcq सॉल्व करे। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आज ही Step Up Academy को सब्सक्राइब करिए, जहां पे आपको मिलते हैं केजी से लेके ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट्स के वीडियो फ्री। Thank you.